हेलो दोस्तों, मैं हूँ आरजे सनी और आपके लिए लेके आई हूँ सुप्रिया सिंह की कहानी किरंज का चौथा और अंतिम भाग। देखते ही देखते दो साल बीत गए। अंश भी दो बरस का हो गया। उफ, इन दो सालों में क्या कुछ नहीं देखा। अंश का जन्म, पापा का अचानक से दिल का दौरा पड़ने से चले जाना, संकल्प की बहन की शादी, संकल्प का दिल्ली ट्रांसफ़र। समय का पहिया इतनी तेज़ी से चल रहा था, फिर भी मेरे लिए ये दो साल मानो दो सदियों से भी लंबे थे। मैं भी काफ़ी हद तक अब अपने आप को समझा चुकी थी, पर अंश की आँखों में हर वक्त मुझे तरुण झांकता सा दिखता और मैं ना चाहते हुए भी उस कड़वे अतीत में पहुँच जाती। इन दो सालों में मुझे तरुण की कोई खबर नहीं मिली। संकल्प और मैं पति पत्नी तो नहीं बन पाए, पर एक दूसरे के अच्छे दोस्त और अंश के माता पिता ज़रूर बन गए। अंश अपनी दादी और पापा का बेहद लाडला है। संकल्प के घर आते ही अपनी नन्ही नन्ही बाहें फैलाकर उनकी तरफ़ दौड़ पड़ता और वो उसे अपने सीने से लगा लेते। अंश और संकल्प का रिश्ता तो जैसे खुद भगवान ने बनाया था। एक दिन के लिए भी दोनों एक दूसरे से अलग नहीं रह सकते थे। संकल्प अब अपनी सारी उलझनें मेरे साथ बांट लेते थे, पर पिछले कुछ दिनों से जितने परेशान वो थे, इसका कारण मेरी समझ नहीं आ रहा था। आते ही स्टडी में बंद हो जाते, कभी खाना खाते तो कभी मना कर देते। आज तक उन्होंने कभी ऐसा नहीं किया था कि अंश के रोने की आवाज़ को अनसुना करे। कोई तो बात थी जो उन्हें बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी। उस दिन सुबह से ही संकल्प बेचैन थे। जल्दी उठकर हॉस्पिटल निकल गए। दस बजे के करीब संकल्प की गाड़ी रुकी। मैंने अपनी कामवाली को चाय बनाने के लिए बोला और बाहर निकल आई। सुमेधा, जल्दी चलो। पर कहाँ जाना है? आप नाश्ता तो कर लीजिए। अंश भी आपके लिए रो रहा है। अभी टाइम नहीं है। जल्दी से अंश को लेकर आओ और चलो। पहले भी पापा को खो चुकी थी, इसलिए मन में आशंका हुई कि माँ तो ठीक है ना? माँ ठीक है, तुम बस चलो, कोई सवाल मत करो। संकल्प के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थी। चाह कर भी कुछ पूछने की हिम्मत नहीं जुटा पाई, पर किसी अनिष्ट की आशंका से मन उद्वेलित हो चुका था। करीब दस मिनट बाद गाड़ी संकल्प के हॉस्पिटल के सामने जाकर रुकी। संकल्प मुझे लगभग घसीटते हुए कैंसर वार्ड की तरफ़ ले गए। मेरे दिमाग ने काम करना बंद कर दिया था। यहाँ क्यों? संकल्प मुझे एक कमरे के सामने लेकर आए।
सुमेधा, मुझे माफ़ कर देना, पर मैं क्या करता? अगर आज तुम्हें यहाँ नहीं लाता तो खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाता। दो दिन से मेरे अंदर का पति और पिता एक डॉक्टर से लड़ रहा है, पर आज एक डॉक्टर जीत गया। मैं तुमसे ये हक नहीं छीन सकता। जाओ अंदर, कोई तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। मैं अंश को लिए उस कमरे में दाखिल हुई। सामने एक बेहद कृशकाय आकृति बेड पर लेटी हुई थी, जिसके पूरे शरीर में बहुत सारी नालियाँ और लाइफ सपोर्ट सिस्टम के यंत्र लगे थे। मैंने अंश को सीने से लगा लिया। संकल्प भी ना, बच्चा कितना छोटा है, ऐसी जगह क्यों लाए? तभी मेरी नज़र पास में ही बैठी लड़की पर पड़ी। वो प्रिया थी। तो ये तरुण? अंश मेरे हाथों से छूटकर गिर गया होता अगर प्रिया उसको ना संभालती। सुमेधा, आप यहाँ? प्रिया भी मुझे देखकर उतनी ही आश्चर्य में थी। प्रिया और मैं बस एक दूसरे को देखकर रोते जा रहे थे। दोनों के पास ही शायद शब्द नहीं थे। मैं उस बिस्तर पर पड़ी काया में अपने तरुण को खोजने लगी, पर कहीं भी उसमें तरुण को नहीं ढूंढ पाई। जीवन के कुछ ही चिन्ह शेष थे उस काया में। जीवन में कभी नहीं सोचा था कि तरुण को इस हाल में देखूँगी। दो साल का गुस्सा, प्यार, शिकायत सब करनी थी, पर किससे करती? वो तो शायद चेतना की सारी परतों को पार कर चुका था। मेरी आवाज़ से बहुत दूर उस दुनिया में था जहाँ से कोई कोई कभी वापस नहीं आता। थोड़ी देर बाद प्रिया ने मुझे एक चिट्ठी दी जो तरुण की लिखी हुई थी। आँसू भरी आँखों से मैंने उसको पढ़ना शुरू किया। मेरी सुम्मी, तुम्हें दुल्हन बनाकर अपने घर लाने का ख्वाब लिए उस दिन सुबह तुम्हारे घर से निकला था। ज़िंदगी की सारी खुशियाँ अब तुम्हारे दामन में डालना चाहता था। तुम्हें याद है, एक दो बार मुझे हल्के से चक्कर आए थे और तुमने ज़बरदस्ती मेरे टेस्ट करा दिए थे। मैं कितना लड़ा था तुमसे, पर तुम मेरी छींक से भी डर जाती थी। मेरे हल्के से बुखार से तुम रो रो कर अपनी जान सुखा लेती थी और जब तक ठीक नहीं हो जाता था तुम मेरे पास से हिलती भी नहीं थी। मैं तुम्हारे प्यार से डर जाता था कि कहीं कभी तुमसे दूर चला गया तो तुम्हारा क्या होगा। उस दिन जैसे ही बाहर निकला, मेरे टेस्ट की रिपोर्ट लेकर लैब वाला खड़ा हुआ था। मैं जल्दी में था, इसलिए वो रिपोर्ट लेकर बैग के हवाले की और बस पकड़ने चल दिया।
रास्ता काटे ही नहीं कट रहा था। तुम बेहद याद आ रही थी। टाइम पास के लिए बैग में से रिपोर्ट निकालकर पढ़ने लगा। रिपोर्ट पढ़कर मेरे पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। सुम्मी, मुझे कैंसर था, वो भी तीसरी स्टेज का। डॉक्टर होने के नाते आगे क्या होना है, ये मुझे अच्छे से पता था। जो लड़की मेरी छींक बर्दाश्त नहीं कर पाती, वो मुझे इस दर्द में आगे कैसे देखती? यह सोचकर मेरी रूह कांप गई। मेरे पास दो रास्ते थे। एक तुम्हें कुछ ना बताऊँ और ज़िंदगी से कुछ टाइम उधार मांगकर अपनी अधूरी खुशियाँ तुम्हारे साथ जी लूँ और तुम्हें इस दर्द भरे रास्ते पर अकेला छोड़कर चला जाऊँ और दूसरा कि तुम्हें कभी इस बात का पता ना चलने दूँ। तुम पर क्या बीतेगी अच्छे से जानता हूँ, क्योंकि वो दर्द मैं भी तुम्हारे साथ ही भुगतूँगा। पर थोड़े समय के बाद तुम मुझे बेवफा समझकर भूल जाओगी। सुम्मी, मैंने दूसरा रास्ता चुना। तुम भी मेरी जगह होती तो यही करती। इन दो सालों में कोई ऐसा दिन नहीं गया जब तुम्हें याद नहीं किया हो। अब तक तो तुम किसी की पत्नी और शायद माँ भी बन चुकी होगी। अगर ये पत्र तुम तक पहुँच गया है तो मुझे माफ़ कर देना। तरुण। क्यों तरुण, क्यों? इतनी बड़ी सज़ा, इतना कमज़ोर था हमारा प्यार। ज़िंदगी की सारी खुशियाँ तुम मेरे साथ बांटते रहे और इतनी दर्द भरी राह पर अकेले ही चल दिए। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि कैसे कहूँ और किससे। जिससे लड़ना था, शिकायत करनी थी, वो इस हालत में था कि मेरी किसी बात का अब कोई असर उस पर नहीं होना था। दो साल का इंतज़ार आँखों के रास्ते बह रहा था। तभी अंश अचानक से उठा और मेरे गले में बाहें डालकर अपने नन्हे से हाथों से मेरे आँसू पोंछने लगा। एक पल को लगा कि तरुण खुद खड़े हो और बोल रहे हों, सुम्मी, तेरी आँखों में आँसू अच्छे नहीं लगते। प्रिया ने मुझे उसकी डायरी दी, जिसमें उसने उस हर पल का हिसाब लिखा था जो उसने मेरे बिना जिया था। पूरे दो साल के एक एक लम्हे का हिसाब था। तभी संकल्प अंदर आ गए। सुमेधा, आपको अब घर चलना चाहिए। अंश भी भूखा है। आज फिर से तरुण को छोड़ते वक्त दिल में वही किरंज चुभी थी जो उस दिन थी जब वो मुझे छोड़कर जा रहा था।
रास्ते में मेरे बिना पूछे ही उन्होंने बता दिया कि मेरी और तरुण की फ़ोटो उनको तरुण का चेकअप करते हुए दिख गई थी, जिससे वो तरुण को पहचान गए। मेरा दर्द, मेरी तकलीफ़ एक तरफ़ थी, पर क्या संकल्प को भगवान ने किसी और मिट्टी से घड़ा था, जो अपनी ही पत्नी को उसके प्रेमी से मिलवाने में उसके माथे पर शिकन भी नहीं आई? उसी रात तरुण इस दुनिया को छोड़कर हमेशा के लिए चला गया। शायद अपनी साँसें उसने मेरे इंतज़ार में बचा रखी थी। बहुत तेज बारिश थी उस रात। मानो मेरे साथ पूरी कायनात तरुण की विदाई में रो पड़ी हो। समय कभी किसी के लिए नहीं रुकता। पिछले पच्चीस साल का समय भी निकला। अंश अपनी पढ़ाई के लिए काफ़ी समय से ऑस्ट्रेलिया में है, जहाँ से आज वापस आने वाला है। संकल्प सुबह से ही बहुत बेसब्री से टहल रहे हैं। इतनी तैयारी कि सारी दुनिया सर पर उठा रखी है। इन 25 सालों में मैंने एक एनजीओ खोल लिया है, जो कैंसर पेशेंट की मदद करता है। बहुत कोशिश करने के बाद मैं संकल्प को पति होने का दर्जा दे पाई, पर अंश के अलावा हमारी कोई दूसरी संतान नहीं हुई। तरुण की डायरी में रोज़ एक पन्ना बढ़ जाता है, एक अंतहीन इंतज़ार में। तभी गाड़ी की आवाज़ सुनकर संकल्प बाहर की तरफ़ भागे। मैं आरती की थाल लेकर जैसे ही बाहर की तरफ़ बढ़ी, मेरा पैर किसी चीज़ में फंस गया। गिरने ही वाली थी मैं कि एक हाथ ने मुझे थाम लिया। तरुण, अंश खिलखिलाकर मेरे गले लग गया। वो किरंज जैसे फिर से आज महसूस हुई।